Hello students, welcome to VAYU LEARNING. Last class में हमने Protista पढ़ा था और हमने Monera पढ़ लिया है, ठीक है। अब हम जो है वो तीसरा kingdom जो है fungi, उसके बारे में बात करेंगे। तो देखो fungi के भी पहले हम क्या करेंगे, कुछ जो मेन फीचर्स हैं वो हम देखेंगे, जिसमें हमें रिप्रोडक्शन ध्यान रखना है, थोड़ा सा हाइफे से रिलेटेड चीज़ें ध्यान रखनी है। फिर उसके बाद जो है वो हम इसमें जो अलग अलग टाइप्स की जो fungi होती है वो हम देखेंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं, पहले इसके कुछ फीचर्स देखते हैं। Fungi का पहला कैरेक्टरिस्टिक क्या है कि ये सभी कैसे होते हैं, हेटरोट्रोपिक ऑर्गेनिजम्स हैं, ऑटोट्रॉप्स नहीं है, हेटरोट्रोप्स हैं, यानी इनको क्या चाहिए होता है, प्रिपेयर्ड फूड जो है वो लेते हैं। ये ये कॉस्मोपॉलिटन है, यानी लगभग सभी जगह जो है वो हमें देखने को मिलती है। लेकिन ये कहाँ पर ज़्यादा देखने को मिलेंगे, जहाँ पे वार्म और ह्यूमिड कंडीशंस होंगी, वहाँ ये ग्रोथ ज़्यादा करती है, वो कंडीशन इनके लिए फेवरेबल होती हैं। Fungi का स्ट्रक्चर देखें तो fungi कैसी होती है, फिलामेंटस होती है। इनकी बॉडी के अंदर जो है वो हाइफे प्रेजेंट होते हैं। ये क्या है, long slender thread like structures जो होते हैं वो इनको हम हाइफे बोलते हैं। बहुत सारे हाइफे जब मिल जाते हैं, यानी नेटवर्क ऑफ हाइफे को हम क्या बोलते हैं, माइसीलियम। अब यहाँ पर हाइफे दो तरह के होते हैं, एक होते हैं कोइनोसाइटिक हाइफे, दूसरे होते हैं सेप्टेट हाइफे। कोइनोसाइटिक हाइफे को हम असेप्टेट हाइफे भी बोलते हैं। जो कोइनोसाइटिक हाइफे होते हैं इनके अंदर क्या होता है, जो साइटोप्लाज्म है उसमें मल्टी न्यूक्लिएटेड स्टेज देखने को मिलती है, यानी एक ही साइटोप्लाज्म में बहुत सारे जो है वो न्यूक्लियस प्रेजेंट होंगे, डिवीजन नहीं होगी, ठीक है। तो उसको हम बोलेंगे कोइनोसाइटिक हाइफे। लेकिन सेप्टेट हाइफे जो है वो जस्ट अपोजिट होती है, वहाँ पे मल्टी न्यूक्लिएट स्टेज नहीं होगी। एक जो साइटोप्लाज्म है उसमें एक न्यूक्लियस है, दूसरे में दूसरा न्यूक्लियस है, तो इस तरह का जो हाइफे होता है वो होता है सेप्टेट हाइफे। और इनके अंदर क्रॉस वॉल्स प्रेजेंट होती है इन हाइफे के अंदर। जो हाइफल वॉल होती है वो किसकी बनी होती है, सेलुलोज की बनी होती है और काइटिन की बनी होती है। एक बार जरा हम ये स्ट्रक्चर देखें तो देखो ये मशरूम का स्ट्रक्चर है, ये फ्रूटिंग बॉडी प्रेजेंट होती है, ठीक है। और यहाँ पर ये हम देख रहे हैं थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर जो है, इनको हम क्या बोल रहे हैं, हाइफे। इतने सारे हाइफे जब मिल गए तो क्या बन गया, माइसीलियम बन गया, ठीक है। ये तो था इसका स्ट्रक्चर। ओके, अब हम बात करते हैं यहाँ पर हमें, हमने दो तरह के हाइफे जो पढ़े हैं, एक पढ़े कोइनोसाइटिक, दूसरा हमने पढ़ा सेप्टेट हाइफे। कोइनोसाइटिक हाइफे में क्या होगा कि हम देख रहे हैं यहाँ पर कितने सारे न्यूक्लियस प्रेजेंट है, कोई भी सेपरेशन नहीं है, ठीक है। तो यानी मल्टी न्यूक्लिएटेड स्टेज देखने को मिल रही है यहाँ पर। तो इस तरह के हाइफे हो गए कोइनोसाइटिक हाइफे। सेप्टेट हाइफे वो हाइफे है जहाँ पर बीच में सेप्टम जो है वो क्या कर रहा है, सेपरेट कर रहा है, ये न्यूक्लियस अलग है, ये अलग है, इस तरह से यानी सेपरेशन है, सेप्टम जो है वो सेपरेट करता जा रहा है। तो यहाँ पर जो हाइफे ये कहलाएंगे इनको हम बोलेंगे सेप्टेट हाइफे। ओके, तो ये जो है हमने अभी इनके स्ट्रक्चर में देखा। अब हम बात करते हैं फंगस के अंदर किस तरह से रिप्रोडक्शन होता है।
अब देखो नेक्स्ट है रिप्रोडक्शन इन fungi. तीन तरीके से होती है, वेजिटेटिव तरीके से, असेक्सुअल और सेक्सुअल, ठीक है। वेजिटेटिव में अगर हम देखें तो फ्रेगमेंटेशन होगी, फिजन होगी और बडिंग होगी। जैसे यहाँ पर देखो ये फ्रेगमेंटेशन जो है इस तरह से फ्रेगमेंट्स में जो है वो डिवाइड हो जाएगा, ओके। यहाँ पे बडिंग के थ्रू जो है वो यूनिसेलुलर ईस्ट के अंदर होती है बडिंग, ओके। यहाँ पर फीजन हो जाएगी, दो सेल्स जो हैं वो दो अलग जो हैं वो डॉटर सेल्स बनेंगे। तो यानी फीजन, बडिंग, फ्रेगमेंटेशन तीन तरीके हैं जहाँ पर ये रिप्रोड्यूस करते हैं fungi. अगर असेक्सुअल वे में देखें तो ये क्या करते हैं, स्पोर्स बनाते हैं, जिसमें कॉनिडिया फॉर्मेशन, स्पोरेंजियोस्पोर्स और जू स्पोर्स, इन सब का फॉर्मेशन होगा। जैसे कि यहाँ पर हम जू स्पोरेंजियम देख रहे हैं तो जू स्पोर्स का फॉर्मेशन हो रहा है, स्पोरेंजियम के अंदर स्पोरेंजियोस्पोर बन रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पर ये जो है ये क्लाइमाइडोस्पोर्स हैं, ओके। और फिर ये जो है ये डी ओइडिया, ओइडियोस्पोर्स, ओके, कोनिडिया है, कोनिडिया पेनिसिलियम में होता है, ठीक है, तो कोनिडियोस्पोर्स। तो इस तरह से यहाँ पर असेक्सुअल में क्या होता है, स्पोर्स फॉर्मेशन होती हैं, ठीक है। अब बात आती है यहाँ पर सेक्सुअल साइकिल। तो सेक्सुअल साइकिल जो है इसमें क्या है, तीन स्टेप्स हैं। पहला क्या होगा, प्रोटोप्लाज्म जो होगा वो फ्यूज़ हो जाएगा, दो गैमेट्स होंगे, एक मोटाइल एक नॉन मोटाइल, ठीक है। इन दोनों गैमेट्स का प्रोटोप्लाज्म फ्यूज़ होता, फ्यूज़ होगा, इसको हम बोलते हैं प्लाज्मोगैमी। ये फर्स्ट स्टेप होगा। दूसरे स्टेप में क्या होगा, उनका न्यूक्लियस फ्यूज़ करेगा, तो यानी जाइगोट फॉर्मेशन जाएगा, जिसको हम क्या बोलते हैं, कैरियोगैमी। प्लाज्मोगैमी में क्या हो रहा है, जब प्रोटोप्लाज्म फ्यूज़ कर रहा है। कैरियोगैमी में क्या हो रहा है, जब न्यूक्लियाई फ्यूज़ हो रहा है, जाइगोट फॉर्मेशन डिप्लॉइड बन रहा है, ठीक है। फिर मियोसिस हो गई, वापस से ये जो जाइगोट है ये डिवाइड हो गया, मतलब हाफ जो है हैप्लॉइड वापस बन गया, तो हैप्लॉइड स्पोर्स का फॉर्मेशन हो गया। तो इस तरह से हो जाएगी सेक्सुअल साइकिल। अगर हम ये डायग्राम देखें तो इसमें हम क्या देख रहे हैं कि ये हमारे पास क्या है, ये स्पोर्स हैं, जर्मिनेशन हुआ, माइसीलियम बना। माइसीलियम क्या होता है, नेटवर्क ऑफ हाइफे, तो माइसीलियम बन गया जो कैसा है, हैप्लॉइड है। यहाँ पर क्या हुई, प्लाज्मोगैमी हुई, यानी यहाँ पर क्या हुआ, दोनों का प्रोटोप्लास्ट जो है, दो डिफरेंट माइसीलिया का प्रोटोप्लास्ट फ्यूज़ करके क्या बना, एक हिट्रोकैरियोटिक सेल बना, ठीक है। ये हिट्रोकैरियोटिक स्टेज आ गई, यानी ये प्लाज्मोगैमी हो गया। अब यहाँ पर कैरियोगैमी होगी, यानी न्यूक्लियस जो है वो फ्यूज़ होकर एक डिप्लॉइड जाइगोट बन जाएगा। अब ये जाइगोट जो है इसमें मियोसिस होगी तो वापस से हैप्लॉइड स्पोर्स का फॉर्मेशन हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगी सेक्सुअल साइकिल fungi के अंदर। तो देखो fungi के अंदर हम यहाँ पर चार टाइप्स पढ़ेंगे, फाइकोमाइसिटीज, एस्कोमाइसिटीज, ड्यूटेरोमाइसिटीज और बेसिडियोमाइसिटीज। अब इनमें हमें चारों में इनके मेन पॉइंट्स जो हैं वो ध्यान रखने हैं, जैसे इनका हैबिटेट कैसा है, इनमें माइसीलियम कैसा होता है, इनमें रिप्रोडक्शन कैसी होती है और इनके एग्जाम्पल। बस इससे क्या होगा ना, हम इनका डिफरेंस समझ पाएंगे और इजीली इसको अच्छे से याद रख सकेंगे। तो पहले हम बात करते हैं फाइकोमाइसिटीज। देखो इसका हैबिटेट कैसा है, एक्वेटिक एरिया है, कहाँ पे और प्रेजेंट होती है, decaying wood in moist and damp places, यानी जितने भी जो मॉइस्चर वाले एरियाज होंगे ना, वेट एरियाज, वहाँ पे हमें देखने को मिलेगी।
और as obligate parasite on plants, ठीक है। तो प्लांट्स के ऊपर जो है वो एज अ पैरासाइट की तरह एक्ट करती है, प्लांट इनका होस्ट होता है। ऑब्लिगेट पैरासाइट है मतलब कि ये स्ट्रिक्टली जो है वो प्लांट जो है वो एज अ होस्ट इनको चाहिए ही चाहिए, अदरवाइज ये सर्वाइव नहीं कर पाएंगे, इनके सर्वाइवल के लिए बहुत ज़रूरी है, ठीक है, इसीलिए ये एक ऑब्लिगेट पैरासाइट है। इनका जो माइसीलियम होता है वो कैसा होता है, असेप्टेट और कोइनोसाइटिक, जो हमने पढ़ा था कैसा होता है, ठीक है। बात करते हैं रिप्रोडक्शन में, इनमें असेक्सुअल रिप्रोडक्शन होती है, यानी यहाँ पर ये जूस्पोर्स और अप्लानोस्पोर्स बनाते हैं। अप्लानोस्पोर्स नॉन मोटाइल होते हैं, जूस्पोर्स मोटाइल होते हैं, ठीक है। तो असेक्सुअल रिप्रोडक्शन में दो टाइप के स्पोर्स बनाते हैं, कौन कौन से, जूस्पोर्स और अप्लानोस्पोर्स। दूसरा गैमेट्स की अगर हम बात करें, यहाँ पर तीन तरह के गैमेट्स ये बना लेते हैं, यानी इनके जो गैमेट्स होंगे मेल फीमेल, आइसोगैमस, एनआइसोगैमस और ऊगैमस। अब यहाँ आइसोगैमस का मतलब क्या हुआ, मेल और फीमेल गैमेट शेप और साइज में बिल्कुल एक जैसे होंगे, सिमिलर होंगे, दिखने में पता ही नहीं लगेगा, ठीक है। एनआइसोगैमस क्या होगा कि जिसमें मेल गैमेट अलग होगा, डिसिमिलर होगा, और फीमेल गैमेट अलग होगा, यानी इनका शेप साइज अलग हो सकता है, ठीक है। ऊगैमस में क्या होगा, यहाँ पर फीमेल गैमेट हमेशा लार्ज ही होगा और मेल गैमेट छोटा ही होगा। वैसे ज़्यादातर केसेस में फीमेल गैमेट हमेशा लार्ज होता है और मेल गैमेट स्मॉल होता है, ठीक है। अब राइजोपस जो है ब्रेड के अंदर जो हम फंगस देखते हैं वो राइजोपस होती है, और एल्बिगो कैंडिडा ये भी हमने सुना है, ठीक है। तो यहाँ पर ये ध्यान रखना फाइकोमाइसिटीज़ के एग्जाम्पल कैसे इनमें गैमेट्स होते हैं, रिप्रोडक्शन और कैसा करते हैं, ये माइसीलियम कैसा होता है, इक्वेटिक हैबिटेट जो है वो इनका एरिया होता है, और एज ऑब्लिगेट पैरासाइट की तरह ये प्लांट्स में होते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं हम एस्कोमाइसिटीज़। पहली चीज़ ध्यान रखनी है, एस्कोमाइसिटीज़ को हम क्या बोलते हैं, सैक Fungi बोलते हैं, क्योंकि ये सैक लाइक स्ट्रक्चर जिसको हम एस्कस बोलते हैं और असाई बोलते हैं वो बनाते हैं, ठीक है। तो इसको हम बोलते हैं एस्कोमाइसिटीज़ और सैक Fungi. ज़्यादातर ये कैसी होती हैं, मल्टी सेलुलर होती हैं, लेकिन कुछ यूनिसेलुलर भी होती हैं जैसे ईस्ट, ओके। तो मल्टी सेलुलर में एग्जांपल ध्यान रखना पेनिसिलियम, और यूनिसेलुलर में तो ध्यान ही रहेगा ईस्ट और सैक्रोमाइसिस। अच्छा, ये कैसे होते हैं, ये सेप्रोफिटिक भी हो सकती हैं, ये डीकम्पोजर्स भी हो सकती हैं, ये एज अ पैरासाइट की तरह भी एक्ट करते हैं, और ये कॉप्रोफिलस यानी जो डंग के ऊपर ग्रो करते हैं। तो बहुत तरह से हैं ये, सेप्रोफाइट, डीकम्पोजर, पैरासाइट, कॉप्रोफिलस, कैसे भी हो सकती है एस्कोमाइसिटीज़। इनका माइसीलियम कैसा होता है, ब्रांच्ड होता है और सेप्टेट होता है। देखो फाइकोमाइसिटीज़ का जो माइसीलियम था वो कैसा था, कोइनोसाइटिक, ओके, बट यहाँ पर कैसा है, सेप्टेट है। इसमें जो है रिप्रोडक्शन, अगर हम असेक्सुअल की बात करें तो यहाँ पे स्पोर्स बनते हैं। ये हमने पढ़ा था कि असेक्सुअल रिप्रोडक्शन में स्पोर्स का फॉर्मेशन होता है। तो यहाँ पर ये कैसे स्पोर्स बनाते हैं, कोनिडियो, कोनिडिया जो हैं वो इसके अंदर प्रोड्यूस होते हैं। इनका जो माइसीलियम होता है उसको हम क्या बोलते हैं, कोनिडियोफोर्स। तो कोनिडियोफोर्स जो इनका माइसीलियम उसके अंदर कोनिडिया प्रोड्यूस होते हैं, ठीक है। तो इनमें कोनिडिया फॉर्मेशन होता है। फाइकोमाइसिटीज़ में जूस्पोर्स और अप्लानोस्पोर्स बन रहे थे। अब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की अगर हम बात करें यहाँ पर, तो यहाँ पर एक स्पेशल सैक लाइक स्ट्रक्चर जिसको हम असाई बोलते हैं उसके अंदर एस्कोस्पोर्स का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। और इनकी फ्रूटिंग बॉडीज़ को हम क्या बोलते हैं, एस्कोकार्प्स।
एग्जाम्पल क्या है? एस्पर्जिलस, क्लेविसेप्स और न्यूरोस्पोरा। ये हमें ध्यान रखने हैं एस्कोमाइसिटीज के पॉइंट्स। अब हम बात करते हैं बेसिडियोमाइसिटीज और ड्यूटेरियोमाइसिटीज। बेसिडियोमाइसिटीज को हम क्या बोलते हैं? क्लब fungi. इसमें एग्जाम्पल ध्यान रखो क्या है? मशरूम। मशरूम को हमने देखा ही है, ब्रैकेट दिखता है ऊपर, ठीक है, पफ बॉल दिखते हैं और इसको हम क्या बोलते हैं? क्लब fungi रहती है, ठीक है। अब इसमें इसका जो है ये हमें कहाँ देखने को मिलती है? सॉइल के अंदर, लकड़ी के लट्ठों के अंदर, ट्री स्टम्प्स के ऊपर, ठीक है, प्लांट में एज अ पैरासाइट्स की तरह रस्ट और स्मट हम देखते ही हैं। प्लांट्स के ऊपर आप देखो ना कि ब्राउन कलर का रस्ट फॉर्म हो जाता है, ब्लैक कलर की सूटी अपीयरेंस स्मट फॉर्म हो जाती है, तो यानी प्लांट में काफ़ी डिजीज़ कॉज करती है ये वाली fungi. माइसीलियम इनका कैसा होता है? ब्रांच्ड होता है और सेप्टेट होता है। रिप्रोडक्शन देखें तो वेजिटेटिव करते हैं ये फ्रेगमेंटेशन के थ्रू, और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में प्लाज्मोगैमी कैरियोगैमी हो जाएगी। प्लाज्मोगैमी हमने अभी देखा था सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या हो रहा है, प्लाज्मोगैमी में दो डिफरेंट सेल्स जो हैं वो फ्यूज़ कर रहे हैं और एक डाइकैरियोटिक स्ट्रक्चर बन जाएगा, ठीक है, जिससे क्या बनेगा, बेसिडियम का फॉर्मेशन होगा, ठीक है। ये बेसिडियम में क्या होगा, दोनों का न्यूक्लियाई आपस में फ्यूज़ हो जाएगा और क्या बने हो जाएगा, कैरियोगैमी, ठीक है। जब कैरियोगैमी क्या है, जब न्यूक्लियस फ्यूज़ हो जाते हैं तब बन जा, हो जाती है कैरियोगैमी, यानी अब डिप्लॉइड स्ट्रक्चर बन गया। और अब इसमें मियोसिस होगी तो हैप्लॉइड स्ट्रक्चर्स बनेंगे, यानी चार बेसिडियोस्पोर्स का फॉर्मेशन हो जाएंगे जो हैप्लॉइड होंगे, ठीक है। अब ये जो बेसिडियोकार्प है, यानी इनकी जो फ्रूटिंग बॉडीज़ हैं, इनके अंदर बेसिडिया अरेंज होंगे। एग्जाम्पल अगैरिकस जिसको मशरूम बोलते हैं, उस्टिलेगो स्मट और पक्सीनिया रस्ट फंगस, ये हमें ध्यान रखना है। अब बात करते हैं ड्यूटेरियोमाइसिटीज, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं fungi इनपरफेक्ट। क्यों बोलते हैं इसको हम fungi इनपरफेक्टी? क्योंकि इसके अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एब्सेंट होती है। यहाँ पर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होती है तो इनमें हमें स्पोर्स ध्यान रखने हैं। यहाँ पर कॉनिडिया का फॉर्मेशन, कॉनिडियल स्पोर्स, ठीक है। माइसीलियम इसका कैसा होता है, सेप्टेट होता है और ब्रांच्ड होता है। यहाँ पर ज़्यादातर मेंबर इसके डिकम्पोजर्स होते हैं, मिनरल साइक्लिंग में डिकम्पोजर्स हेल्प करते हैं। कुछ इसमें सेप्रोफाइट्स होते हैं, कुछ इसमें पैरासाइट्स होते हैं। देखो यहाँ पर दो पॉइंट्स जो हैं वो हमें बड़े आसानी से ध्यान रखने हैं। ड्यूटेरियोमाइसिटीज जो है वो भी सेप्टेट और ब्रांच्ड है, बेसिडियोमाइसिटीज भी सेप्टेट और ब्रांच्ड है, और जो एस्कोमाइसिटीज है वो भी सेप्टेट और ब्रांच्ड है। सिर्फ फाइकोमाइसिटीज ऐसी है जो असेप्टेट है, ठीक है। एक तो ये चीज़ है। दूसरी चीज़, ड्यूटेरियोमाइसिटीज में सेप्रोफाइट्स, पैरासाइट और ज़्यादातर डिकम्पोजर्स होते हैं। एस्कोमाइसिटीज में भी सेप्रोफाइट, पैरासाइट और डिकम्पोजर्स थे। बेसिडियोमाइसिटीज जो हैं ये भी क्या हैं, पैरासाइट्स हैं, में भी एज अ पैरासाइट्स की तरह ज़्यादातर एक्ट करते हैं, और ऑब्लिगेट पैरासाइट किस में होते हैं, फाइकोमाइसिटीज, ठीक है। अब यहाँ पर इसके एग्जाम्पल ध्यान रखो, अल्टरनेरिया, कॉलिकोट्राइकम और ट्राइकोडर्मा, ये डिस्टीरियोमाइसिटीज के एग्जाम्पल्स हो जाएंगे। ये हो गए हैं अलग-अलग टाइप्स की fungi. आज की क्लास में हम इतना ही रखते हैं।